नमस्कार दोस्तों, welcome to Sarkar Study Waves Education. चलिए इस क्लास में हम बात करने वाले हैं Artificial Intelligence, जिसे शॉर्ट में हम बोल देते हैं एआई, यानी कि Artificial Intelligence, या फिर हम बोल सकते हैं कृत्रिम बुद्धिमत्ता। जैसे कि हम अगर बात करें एआई की, तो ये जो होती है एक प्रकार से जैसे मन, मनुष्य सोचता है या इंसान सोचता है, उसी प्रकार अगर मशीन को बना दिया जाए मनुष्य के सोचने के हिसाब से, यानी कि जिस प्रकार मनुष्य सोचता है उसी हिसाब से अगर मशीन सोचने लगे तो इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम एआई की संज्ञा दे सकते हैं। वर्तमान में बहुत सारी चीज़ हमको एआई के एग्जाम्पल के रूप में देखने को मिलेगी। एआई को पढ़ने से पहले मैं आपको बता देता हूँ, हमने जो है ई गवर्नेंस के बारे में कंप्लीट चीज़ें पढ़ लिया है, उसको आप जाकर देख सकते हैं। सेकंड हमने जो है ई कॉमर्स के बारे में हमने कंप्लीट चीज़ें देख ली है। साथ ही हमने जो है एक वायरलेस कम्युनिकेशन के बारे में भी सारी चीज़ें यहाँ पे देख ली है, उनको आप जाकर देख सकते हैं प्लेलिस्ट में। यहाँ पे हम जो शुरू करेंगे एआई, एआई के बारे में हम बहुत सारी चीज़ें जानेंगे। सबसे पहले तो एआई होता क्या है और विस्तार से जानेंगे। एआई की जो एग्जाम्पल्स है, उसकी हिस्ट्री है, उसका विकास कैसे हुआ है, सारी चीज़ें हम यहाँ पे देखने वाले हैं। उसके बाद एआई के अंतर्गत एक और चीज़ देखने को मिलती है, एक्सपर्ट सिस्टम, जिसे हम शॉर्ट में ईएस या फिर विशेषज्ञ प्रणाली हम बोल सकते हैं, तो उसको भी हम जानेंगे एक एक करके। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे एआई क्या होता है। तो एआई हम सिंपल अगर देखें तो एआई जो है कंप्यूटर साइंस की एक ब्रांच है, यानी कि कंप्यूटर साइंस की एक शाखा है, जिसके अंतर्गत मशीन को ऐसा बनाना, यानी कि मशीन को इस हद तक कैपेबल बनाना ताकि वो मानव बुद्धि जैसे, मानव बुद्धि से जुड़े सारे काम वो खुद कर सके, यानी कि मशीन को इस हिसाब से कैपेबल या इस हिसाब से सक्षम बनाना ताकि वो मानव बुद्धि से जुड़े सारे काम कर सके। कैसे? देखिए, मानव जो है देखकर काम कर लेता है, यानी कि किसी के काम करने को देखेगा और खुद भी काम कर लेगा। उसी प्रकार हमारा जो है मशीन काम करेगी। ये किसके अंतर्गत आ जाएगा? एआई के अंतर्गत। इसके अलावा बोली जाने वाली और लिखी जाने वाली जो भाषा है उसको समझना, जैसे मनुष्य समझ लेता है उसी प्रकार मशीन को समझना है, साथ ही उसका ट्रांसलेशन भी करना है। तो वर्तमान समय में बहुत सारे एग्जाम्पल आपको देखने को मिलेंगे इसी से रिलेटेड। आगे हम बात करेंगे उनकी। डेटा का विश्लेषण करना, डेटा को एनालिसिस करना, जिस प्रकार मनुष्य की क्षमता होती है उसी प्रकार जो होती है मशीन की क्षमता यहाँ बनाने को देखी जा रही है। रिकमेंड करना यानी कि सिफारिश करना किसी चीज़ को लेकर। साथ ही हम अगर बात करें तो तर्क से संबंधित कार्य करना, यानी कि हम सिंपल अगर बोले तो लॉजिक से रिलेटेड काम करना, आ, सही है या नहीं है, इफ़ वाली जो कंडीशन होती है ना, उस हिसाब से जो मशीन है वो काम करने लगेगी। उसके साथ ही नई नई चीज़ें सीखना, देखकर किसी को या सिखाने को। जैसे आज की डेट में जो रोबोट है, रोबोट भी आपको देखने को मिलेंगे। रोबोट भी किसके लिए, मतलब कौन सी टेक्नोलॉजी फॉलो करते हैं, एआई। और रोबोट जो है एक प्रकार से केयर टेकर के रूप में भी आने लगे हैं, तो वो देख देख कर सीख जाते हैं। तो ये क्या है, एआई है। पर्यावरण के साथ बातचीत करना, साथ ही समस्याएँ जो कुछ विशेष प्रकार की होती है उनको सुलझाना, क्रिएटिविटी का अभ्यास करना, जिस प्रकार रचनात्मकता की जो कैपेसिटी मनुष्य में होती है उसी प्रकार मनुष्य, मनुष्य को देखकर इसको जो है मशीन में अप्लाई करना, इसी को हम क्या बोल देते हैं, एआई बोल देते हैं।
एआई का उपयोग वित्त यानी कि जो फाइनेंस होता है, पैसे धेले से रिलेटेड जो भी चीज़ें होती है, उसके साथ ही हम कई उद्योग यानी कि बहुत सारी इंडस्ट्री में इसका उपयोग कर सकते हैं, जहां इसका उपयोग बड़ी मात्रा में डेटा को एनालिसिस या डेटा का विश्लेषण करने, साथ ही धोखाधड़ी या जो फ्रॉड होता है उसको पता लगाने के लिए हम किसका उपयोग कर सकते हैं, एआई का उपयोग कर सकते हैं। कुछ एआई प्रोग्राम अपने पिछले अनुभवों से सीख भी सकते हैं, यानी कि अगर जो प्रोग्राम है हमने पहले से कोई काम दिया उसको या कुछ चीज़ें सर्च की हैं तो उस आधार पर वो अगला जो जो भी आउटपुट आएगी उसकी अगली प्रदर्शन या अगला परफॉर्मेंस रहेगी वो उसमें सुधार देखने को मिलेगी, क्योंकि हमने पहले उसको इनपुट दे चुके हैं एक बार। इसके साथ ही हम अगर बात करें, जब हम किसी कंप्यूटर को इस तरह तैयार करते हैं कि वह मनुष्य की बुद्धिमत्ता या मनुष्य की इंटेलिजेंस की तरह ही कार्य कर सके, तो उसी को हम क्या बोल देते हैं, यहाँ पे एआई बोल देते हैं। अर्थात जब हम किसी मशीन में इस तरह के प्रोग्राम सेट करते हैं कि वह मनुष्य के अनुसार या मनुष्य के जैसे ही कार्य कर सके, तो उसको हम बोलेंगे एआई। तो एआई तो आपको समझ गए होंगे, एआई अर्थात सिंपल एक लाइन में अगर बोलें तो मशीन को, जो मशीन होती है उसको इस प्रकार कैपेबल बनाना कि वो मनुष्य के हिसाब से या मनुष्य के अनुसार काम कर सके या मनुष्य के जैसे ही काम कर सके, तो उसे हम क्या बोलेंगे, एआई बोलेंगे। तो चलिए आगे देख लेते हैं, इसके बहुत सारे एग्जाम्पल हमको देखने को मिलेंगे। उसके पहले मैं बता दूं आपको, जो जॉन मैकार्थी नाम के पर्सन थे, इन्होंने सबसे पहले एआई शब्द को, मतलब एआई जो है, ये जो Artificial Intelligence हम बोल रहे हैं, इसके पिता के रूप में किसे जानते हैं हम, जॉन मैकार्थी को जानते हैं। बुद्धिमान मशीनों, मतलब इन्होंने क्या बोला है, जॉन मैकार्थी ने क्या बोला है, बुद्धिमान मशीनों, यानी कि जिस प्रकार इंसान बुद्धिमान होता है उसी प्रकार बुद्धिमान मशीनों जो होती है, विशेष रूप से बुद्धिमान कंप्यूटर प्रोग्राम बनाने का जो विज्ञान है या इंजीनियरिंग, इसी को हम क्या बोल देते हैं, एआई। तो ये किसने बोला है, जॉन मैकार्थी ने। जॉन मैकार्थी के अनुसार ये परिभाषा है एआई की, इसको आप थोड़ा सा ध्यान रख सकते हैं। एआई जो है कंप्यूटर बनाने का एक तरीका है, एक कंप्यूटर नियंत्रित रोबोट, रोबोट जो इंसान जैसा होता है मशीन, एक सॉफ्टवेयर बुद्धिमान मतलब जो बुद्धिमानी या कृत्रिम बुद्धिमत्ता के हिसाब से वो सोचता है, ठीक उसी तरह जिस प्रकार मनुष्य सोचता है, मतलब मनुष्य जैसा सोचता है वैसे अगर सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम के द्वारा सोचने लगे तो वो क्या कहलाता है, एआई की श्रेणी में उसे शामिल कर लेते हैं। एआई का अध्ययन इस बात से किया जाता है कि मानव मस्तिष्क कैसे सोचता है, मनुष्य कैसे किसी समस्या को हल करता है और उसको सीखने की कोशिश करता है, निर्णय लेता है, काम करता है। ये सारी चीज़ें जो मनुष्य की प्रक्रियाएं होती है उसको एक मशीन में अप्लाई करना क्या कहलाता है, एआई कहलाता है। मतलब उसका अध्ययन ही हम बोल सकते हैं एआई में शामिल करेंगे। एआई के लक्ष्य क्या है, मतलब एआई जो है अगर इसकी बात करें तो एआई का जो प्राथमिक लक्ष्य है मशीनों में मानव बुद्धि, मानव जैसी जो बुद्धिमत्ता है या मानव जैसी इंटेलिजेंस है उसको अप्लाई करना इसका प्रमुख लक्ष्य है, ताकि हमको कम से कम, जैसे मनुष्यों की बहुत सारी ज़रूरत होती है काम करने के लिए, तो हमको मशीनों के द्वारा ज़्यादा से ज़्यादा हम काम करा सकें, इसके लिए इसका जो प्रमुख लक्ष्य माना जाता है।
जटिल से जटिल जो कार्य होते हैं जो मनुष्य करता है, निर्णय लेता है, इन सभी कार्यों को मशीन करने लगेगी। कब? जब एआई अप्लाई हो जाएगा। ठीक है, एआई के उद्देश्यों में जो है मुख्य रूप से बहुत सारी चीज़ें शामिल है, जिसमें सबसे पहला हम देखें तो कोई भी प्रॉब्लम के सॉल्यूशन और डिसीजन लेने, यानी कि समस्या का समाधान और निर्णय लेना, इसकी जो है पहला प्रमुख लक्ष्य माना जाता है। तो इसका मुख्य उद्देश्य हम देखें तो ऐसे सिस्टम को विकसित करना या ऐसे सिस्टम को डेवलप करना जो बड़े डेटा सेट, बड़े बड़े डेटा सेट का मतलब जो डेटाबेस होता है उसमें बहुत जो विस्तार से हम देखें नॉलेज जो बेस होता है उसका विश्लेषण करना, एनालिसिस करना, पैटर्न जो भी पैटर्न फॉलो किया जा रहा है उसकी पहचान करना, जो डेटा संचालित है उस पर निर्णय ले सके, सारी चीज़ें यहाँ देखने को मिल जाती है। समस्याओं को हल करना यानी कि जो प्रॉब्लम होती है उसको सॉल्व करना, कुशलतापूर्वक निर्णय लेना, स्वास्थ्य की देखभाल करना, वित्त से लेकर परिवहन, विनिर्माण, इन सभी उद्योगों में अगर देखें तो हमको समस्या के समाधान के लिए एआई का जो है जो एक प्रकार से कर्तव्य देखने को मिल जाता है। यानी कि एआई जो है, एआई को विकसित करने का मुख्य लक्ष्य हमको समस्या के समाधान के रूप में देखने को मिल जाता है। जैसे एक पेशेंट है, पेशेंट की देखभाल करने के लिए देखिए एक रोबोट बना दिया। रोबोट के अंदर क्या है? रोबोट एक कंप्यूटर प्रोग्राम है, एक मशीन है जिसके अंतर्गत एआई से परिपूर्ण एक कंप्यूटर प्रोग्राम उसमें इंस्टॉल किया गया है। तो क्या करेगा वो, उसमें जो है मानव की बहुत सहायता करेगा। इसके साथ ही नेक्स्ट हम देखें तो प्राकृतिक भाषा प्रसंस्करण, जिसे हम नॉर्मल बोले तो एनएलपी यानी कि नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग इसे हम बोल सकते हैं। तो यह क्या, तो एक प्रकार से जो प्राकृतिक भाषा है उसमें मनुष्यों को समझ और बातचीत करना, प्राकृतिक भाषा को समझना, साथ ही जो मनुष्य है उससे बातचीत करना। आपने एग्जाम्पल के रूप में भी देखे होंगे, देखिए जो मैक आईओएस है, मैक मतलब जो लैपटॉप होता है या आईओएस मतलब जो आपके टैबलेट वगैरह और फ़ोन में रहते हैं एप्पल के, उसमें आपको ये जो है एक प्रकार से सीरी देखने को मिलता है, जो असिस्टेंट होता है जो कि हमारे बोलने के अनुसार कुछ आंसर दे देता है। ऐसे अमेजन का एलेक्सा देखे होंगे, ठीक है, ये देखिए इस प्रकार गूगल असिस्टेंट जो गूगल होम हम देख सकते हैं, ये सब हम जो भी बोलते हैं उसकी रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करते हैं और साथ में उसका आउटपुट प्रदान करते हैं। ठीक है, आप अपने फ़ोन में गूगल का इस्तेमाल करते हैं, ओके गूगल बोल के, तो वो भी क्या है एक प्रकार से एनएलपी है, यानी कि नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग है। तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाती है। मशीन लर्निंग और डीप लर्निंग ये क्या होता है, एक प्रकार से जो होती है डीप लर्निंग और जो मशीन लर्निंग होती है एआई के सबसेट माने जाते हैं। एआई के मतलब एक प्रकार से सब कैटेगरी होती है जो मशीनों को स्पष्ट प्रोग्रामिंग के बिना डेटा को सीखने में सक्षम बनाने के लिए केंद्रित है। साथ ही तकनीक जो है उसमें कंप्यूटर विज्ञान, वॉक पहचान, सिफारिश सिस्टम सहित अन्य जो क्षेत्र है उसके लिए प्रगति भी यहाँ देखने को मिल जाती है। मशीन लर्निंग और डीप लर्निंग इसका मुख्य उद्देश्य है। इसके साथ ही रोबोटिक्स और ऑटोमेशन में एआई का जो होता है एक प्रकार से उपयोग होता है। एआई को रोबोटिक्स के साथ साथ एकीकृत करने से बुद्धिमान मशीनों को जन्म मिला है जो भौतिक कार्यों को सटीकता से कर सकती है। जैसे ऑटोमेटिक व्हीकल्स जो आ गया है, मतलब जैसे आप देखोगे तो बहुत सारे देशों में ऑटोमेटिक व्हीकल्स आ गए। इसका मतलब है बिना ड्राइवर के वो चलने लगे हैं। तो ये कौन काम करता है वहाँ पर, उसके पीछे काम करता है एआई, ठीक है। मतलब एक प्रकार से एक रोबोट बोल सकते हैं, जो कार होती है वो खुद ही, या फिर आप सिंपल बोले तो ऑटोमेटिक चलती है वो एआई के कारण, ठीक है। इसके अलावा स्वास्थ्य देखभाल और चिकित्सा को बढ़ाना, तो मैंने अभी बताया केयर टेकर के रूप में रोबोट आने लगे हैं, ठीक है। बड़ी बड़ी जो जैसे मान लो जो आईटी के फील्ड में सबसे आगे कंट्री है उनके द्वारा ये चीज़ें देखने को मिल जाती है। रचनात्मकता यानी क्रिएटिविटी और नवीनता को बढ़ावा देने के लिए एआई का यहाँ मुख्य लक्ष्य है। तो ये सारी चीज़ें आपको इसके लक्ष्य के रूप में देखने को मिल जाती है। एक बार इनको आप अच्छे से पढ़ लीजिए ताकि आपको थोड़ा सा क्लियरिटी मिल जाए। चलिए अब बात करते हैं क्या हिस्ट्री की। तो हिस्ट्री में थोड़ा सा आपको ओवरव्यू बता देता हूँ मैं। तो हिस्ट्री हम विस्तार से जानेंगे नेक्स्ट क्लास में। तो हिस्ट्री में सिंपल देखें तो आपको उन्नीस सौ तिरालीस से शुरुआत होती है कहानी, 2015 तक हम देखेंगे। हालांकि अभी क्या चल रहा है 2024, तो 2024 के एग्जाम्पल भी हम यहाँ पे देखने वाले हैं। तो हमने यहाँ पे एआई के बारे में बेसिक रूप से जाना, एआई के लक्ष्य यहाँ पे देखे, तो आपको इतनी चीज़ें तो क्लियर हो गई होगी। इसमें कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।